Hello friends, आप देख रहे हैं YouTube channel smart works. तो दोस्तों, आज हम आपको एक राइस झालर बना के दिखाने वाले हैं जो बहुत ही ईजी है और आप बहुत ईजीली इसको घर पे बना सकते हैं। तो दोस्तों, इसके लिए मुझे कुछ मटेरियल की ज़रूरत होगी, जैसे कि मैंने एक ये वायर लिया हुआ है और एक ये मैंने लेवल पाइप लिया हुआ है और ये मैंने कुछ led लाइट ली हुई है। तो दोस्तों, इन सब की हेल्प से ही मैं जो है आपको एक अच्छी झालर बना के दिखाने वाला हूँ। तो दोस्तों, मैंने ये जो है 55 led लाइट्स ली हैं। ये मैंने इसलिए ली हैं क्योंकि हमारे जो घर में नॉर्मली लाइट आती है वो 200 से 220 के आसपास आती है और जो हमारी एक एलईडी होती है इसमें हमारा 3.7 से 4.2 वोल्ट के आसपास का होता है। तो दोस्तों, हमने इसका एवरेज ले लिया है 4 वोल्ट को हमने कंसिडर करते हुए। अगर 200 वोल्ट को हम कंसिडर करें तो हमें 55 50 एलईडी की ज़रूरत होगी। अगर 220 को कंसिडर करें तो हमें जो है 55 led लाइट की इनकी ज़रूरत होगी। तो दोस्तों, इन सभी की हेल्प से मैं अभी एक अच्छी सी झालर आपको बना के दिखाने वाला हूँ। तो सबसे पहले दोस्तों, हमें करना क्या है, इस वायर को हम जो है पीस में डिवाइड कर लेंगे। हमें इसके क्या है 55 पीस चाहिए होंगे। हमारे पास 55 led है तो हम इसके 55 पीस काट देते हैं। तो दोस्तों, ये लेंथ आप अपने हिसाब से रख सकते हैं कि आपको कितनी कितनी लेंथ पे led लाइट रखनी है। तो दोस्तों, जैसे कि मैं इसको यहाँ पे साढ़े आठ इंच के आसपास में रखने वाला हूँ। आप दस इंच भी रख सकते हैं, बारह इंच भी रख सकते हैं और कम रखना चाहें तो कम भी रख सकते हैं। तो दोस्तों, मैं यहाँ पे इसको साढ़े आठ इंच के आसपास यहाँ पे मैं इसकी लेंथ लेने वाला हूँ। तो दोस्तों, मैं इसके जल्दी से ये पीस काट लेता हूँ। तो प्लास की हेल्प से मैं इसके ये छोटे छोटे पीस बना ले रहा हूँ जल्दी से। तो दोस्तों, जैसा आप देखेंगे कि मैंने ये 55 पीसेस बाहर के काट लिए हैं। और दूसरा काम जो हमें करना है वो ये करना है, जो हमारी ये एलईडी होती है इसमें जो दोस्तों आप देखेंगे कि ये जो बड़ा वाला लेग होता है ये हमारा प्लस का होता है और छोटा वाला छोटा वाला माइनस का होता है। जैसे कि आप देखेंगे, मैं आपको इसको दिखाता हूँ। ये हमारा जो बड़ा वाला लेग है ये प्लस का है और ये छोटा वाला माइनस का है। तो दोस्तों, इनके लेग को भी हम थोड़ा छोटा कर लेंगे। तो हम उसी हिसाब से काटेंगे कि जो हमारा बड़ा वाला लेग है उसको बड़ा रखेंगे और छोटे वाले को हम छोटा रखेंगे। तो दोस्तों, इसको भी मैं काट लेता हूँ। बड़े लेग को थोड़ा मैं बड़ा रखूँगा इस तरह से और छोटे वाले को मैं छोटा कर लेता हूँ इस तरह से दोस्तों। तो दोस्तों, जल्दी से हम ये काम भी कर लेते हैं, इनकी लेग को जो है कट कर लेते हैं। तो दोस्तों, जैसा आप देखेंगे हमने इनकी लेगों को छोटा कर लिया। अब हम एक आपको इसका डायग्राम बना के दिखा देते हैं कि हमें इसका कनेक्शन किस तरह करना है। तो दोस्तों, जैसे कि आप देखेंगे ये हमारी एलईडी होती है, यहाँ पे मैं आपको दिखा रहा हूँ।
मान लीजिए मेरी पाँच एलईडी है एग्जांपल के लिए, तो इसका ये प्लस है, ये माइनस है, ये प्लस है, ये माइनस है, ये प्लस है, ये माइनस है, और इसका ये प्लस है, ये माइनस है, ये प्लस है और ये माइनस है। तो दोस्तों हम इनको सीरीज में कनेक्ट करेंगे, पैरेलल में कनेक्ट नहीं करेंगे। जो इसका माइनस है इस एलईडी के यहाँ प्लस में आएगा और इसका जो माइनस है दूसरे एलईडी के प्लस में जाएगा, फिर नेक्स्ट एलईडी का माइनस इसके प्लस में जाएगा और नेक्स्ट का फिर से सेम ही रहेगा। इस तरह से दोस्तों हम इनका एलईडी का कनेक्शन करते जाएंगे। तो दोस्तों अभी हम जल्दी से क्या है इसका कनेक्शन करना शुरू कर देते हैं। तो दोस्तों पहले मैं एक एलईडी को ले रहा हूँ और ये मैंने वायर ले लिया है, तो इसको मैं सोल्डिंग कर देता हूँ जल्दी से। तो मैं इसके देखेंगे पॉजिटिव वाले पे इसको कनेक्ट कर रहा हूँ एक वायर को। तो दोस्तों जैसा आप देख रहे हैं एक एलईडी के साथ मैंने वायर को पॉजिटिव में कनेक्ट कर दिया। अब जो मैं इस इस वायर का दूसरा सिरा है दूसरी एलईडी के निगेटिव के साथ कनेक्ट करूँगा। तो मैं ये भी आपको अभी करके दिखा रहा हूँ। उसका ये वाला सिरा मैं इसके या निगेटिव के साथ में कनेक्ट करूँगा। तो जल्दी से मैं इसको भी सोल्डिंग कर दे रहा हूँ दोस्तों। तो दोस्तों जैसा आप देखेंगे कि इधर पॉजिटिव और इधर हमने निगेटिव के साथ में कनेक्ट कर दिया। इसी तरह हम एक दूसरा वायर लेंगे और यहाँ दूसरे वायर को कनेक्ट कर देंगे। और यहाँ पे कनेक्ट कर देंगे। दोस्तों जैसा आप देखेंगे कि हमारी ये दो एलईडी कनेक्ट हो गई है। इसी तरह हम नेक्स्ट एलईडी लेंगे, एक और मैं आपको करके दिखा रहा हूँ। इधर हम ये पॉजिटिव इसके निगेटिव के साथ कनेक्ट कर देंगे। तो दोस्तों ये काम हम जल्दी से कर लेते हैं, सारी एलईडी को हमें इसी तरह कनेक्ट करना है, तो मैं इनको जल्दी से कनेक्ट कर दे रहा हूँ। तो दोस्तों जैसा आप देखेंगे हमने ये दस एलईडी को आपस में सीरीज में कनेक्ट कर दिया है। तो दोस्तों अब हम अगला काम कर लेते हैं। अगला नेक्स्ट काम जो है हमारा वो ये रहेगा कि जो हमने ये पाइप लिया था लेवल वाला, तो इसके हमें छोटे छोटे पीसों को काटना है। मतलब अप्रोक्स हम एक इंच या सवा इंच के आसपास इसको काट लेंगे। तो मैं अप्रोक्स इसको जो है यहाँ पर सवा इंच के आसपास यहाँ से कट कर लूँगा। तो दोस्तों मैं इसको सीजर से काट लेता हूँ।
सेम साइज़ की पीस हम जो है काट लेंगे। तो जल्दी से मैं काट लेता हूँ। तो दोस्तों जैसा आप देखेंगे हमने इसके छोटे छोटे पीस काट लिए हैं जो हमारा लेवल पाइप था। अब दोस्तों हमें करना क्या है, अब हमें ग्लू गन का इस्तेमाल करना है। तो दोस्तों अभी हमें करना क्या है कि जो हमारा एलईडी है इसको हम इस तरह से इसके अंदर करेंगे और इसमें हम ग्लू गन का यूज करेंगे और इसको हम ग्लू से फिलअप कर देंगे इस तरह से दोस्तों, जैसा आप देख रहे हैं। और ये काम हम इधर भी करने वाले हैं, इधर से भी हम इसमें ग्लू गन से इसके मुंह को क्लोज कर देंगे। तो दोस्तों ये सेम हमें बाकी एलईडी के साथ भी इसी तरह करना है। तो मैं दूसरे एलईडी के साथ भी आपको करके दिखा देता हूँ। इस तरह से हम करेंगे इसको अंदर और ग्लू इसके अंदर हम डाल देंगे ताकि ये हमारा जो है फिक्स हो जाए इसके साथ में। और इसके मुंह को भी हम यहाँ से क्लोज कर देंगे। तो दोस्तों इस तरह हमने दो कर दिए, अभी हम नेक्स्ट एलईडी के साथ भी इस तरह ही कर देंगे। तो दोस्तों जैसा आप देखेंगे कि हमने इनको सबको ग्लू स्टिक से अच्छे से फिक्स कर दिया है। अब जो दोस्तों हमें अगला काम करना है वो इसके कनेक्शन के लिए का करना है। तो जो दोस्तों जैसा आप देखेंगे कि ये हमारा प्लस का वायर है और ये इधर हमारा जो दूसरा सिरा है इसका, इधर मैंने अभी ये कनेक्ट नहीं किया है, छोटा वाला, जो छोटा वाला होता है हमारा ये माइनस का होता है। तो दोस्तों मैं इधर क्या है एक ब्लू कलर का वायर जोड़ दूंगा और फिर इसको भी सील कर दूंगा। तो मैं एक ये वायर ले रहा हूँ अपना और इसको मैं इधर कनेक्ट कर दे रहा हूँ। इसको मैं सोल्डिंग कर दूंगा, अभी मैं सोल्डिंग कर दे रहा हूँ।
तो ये देखिए दोस्तों, इधर मैंने ब्लू कलर का वायर जोड़ दिया है, मतलब ये हमारा माइनस वाला हो गया है, निगेटिव वाला कनेक्शन हो गया है। और इसको भी सेम हम इसी तरह जो है सील्ड कर देंगे। तो मैं एक पाइप का पीस और ले लेता हूँ और इसको सील्ड कर देता हूँ। तो इस पाइप में से मैं एक पीस काट ले रहा हूँ और पहले क्या है, मैं इसको इसके मुंह को यहाँ से क्लोज कर दूँगा अच्छे से। ये मैंने इसके मुंह को क्लोज कर दिया और जो है मैं इसको इसके अंदर फिक्स कर दूँगा। इसको भी हम अच्छे से यहाँ से ग्लू स्टिक से, ग्लू गन की हेल्प से इसको क्लोज कर देंगे। तो दोस्तों ये देखेंगे कि हमारा ये ब्लू वायर भी इसका फिक्स हो गया है इसके साथ में। अब दोस्तों हमें करना क्या है, इसके कनेक्शन के लिए एक हमें रेक्टिफायर बनाना होगा, तो हम बना लेते हैं जल्दी से। इसको भी साइड कर देते हैं, अभी थोड़ा ये गीला है, इसको इधर रख देते हैं ताकि ये सूख जाए। इसको वायर को भी हम इधर कर देते हैं। तो दोस्तों इसके लिए हमें करना क्या होगा, इसके लिए हमें चार डायोड लेने होंगे। तो मैं आपको दिखा रहा हूँ, जैसे मैंने ये चार डायोड लिए हैं, ये हमारे जो है one N four zero zero seven diode है। ये आपको मार्केट में बहुत ईजिली मिल जाएंगे और ये बहुत सस्ते भी आते हैं, एक रुपये के आसपास एक मिल जाता है। तो दोस्तों इसका हमें क्या है, एक ब्रिज रेक्टिफायर बनाना है। तो दोस्तों हमें करना क्या है, जैसा आप देखेंगे हमारा जो डायोड होता है इसमें एक तरफ जो है सिल्वर पट्टी होती है, जैसे मैं आपको दिखाऊं ये वाला, और एक ब्लैक होता है। तो जो हमारा ब्लैक होता है वो एनोड होता है और जो सिल्वर वाला होता है ये कैथोड होता है। तो हमें करना क्या है दोस्तों, पहले क्या है, हम दो डायोड को ले लेंगे और जो सिल्वर पट्टी है इसकी, इन दोनों को आपस में हम यहाँ पे इस तरह से फिक्स कर लेंगे। आप देखेंगे मैंने दोनों सिल्वर पट्टी जो है एक साइड में कर ली है, तो इसको मैं इस तरह से, तो देखिए दोस्तों ये कर लिया हमने। इसी तरह जो हमारे दूसरे दो डायोड है, तो उसमें जो देखेंगे हमारा जो ब्लैक वाला साइड है ना, इन दोनों को हम इसी तरह फिक्स कर लेंगे दोनों को। तो भी मैं ब्लैक वालों को भी कर दे रहा हूँ। तो ये दोस्तों देखेंगे इधर इस तरह से हमारा जो है दोनों ब्लैक वाले एक साइड आ गए हैं और इसमें हमारे सिल्वर वाले एक साइड आ गए। अब क्या करना है भाई, इन दोनों को आपस में यहाँ पे कनेक्ट कर देना है इस तरह से। तो ये भी हम कर लेते हैं।
और इसको भी हम यहाँ पे कर लेंगे। तो दोस्तों जैसे देखेंगे हमारा एक ये ब्रिज रेक्टिफायर बन के रेडी हो गया है। अब इसमें आप देखेंगे कि हमारी जो है दो तरफ ये सिल्वर पट्टी आ रही है और दो तरफ हमारी ब्लैक पट्टी आ रही है, और इधर देखेंगे एक सिल्वर है एक ब्लैक है, एक इधर सेम ऐसी। तो दोस्तों ये दोनों जो पॉइंट रहेंगे हमारे, यहाँ पे हम एसी का कनेक्शन करेंगे, और जो इधर रहेगा हम जो है हमने ये एलईडी का कनेक्शन किया है, इधर हम जो है प्लस वाले को कनेक्ट करेंगे और इधर माइनस वाले को कनेक्ट करेंगे। तो दोस्तों जल्दी से हम इसका कनेक्शन कर देते हैं। पहले इसके वायर को थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं, काफ़ी बड़े हो रहे हैं तो मैं इनको थोड़ा काट के पहले छोटा कर लेता हूँ। ये देखिए मैंने चारों तरफ से इसको थोड़ा थोड़ा काट दिया है। और दोस्तों एक काम और कर लेते हैं हम, इसका कनेक्शन करने से पहले ना मैं एक इस तरह की मैंने एक ये डब्बी ली है, ये एक बेकार मेटल की पड़ी हुई थी, किसी भी सामान की घर में मिल जाती है, जैसे आपको बहुत ईजिली मिल जाएगी, तो आप भी ले सकते हैं। तो दोस्तों इसका ही मैं यूज करने वाला हूँ। तो दोस्तों करना क्या है कि मैं इसमें दोनों साइड में ना एक एक होल कर लेता हूँ। तो मैं जो है सोल्डर से ही गर्म है हमारा, इसी से एक एक होल कर ले रहा हूँ। सेम मैं दूसरी साइड में भी एक इधर होल कर ले रहा हूँ, इसकी अपोजिट साइड में। तो आप देखेंगे कि हमने ये होल कर लिया। होल करने का पर्पस हमारा ये है कि इसमें जो है एक साइड में तो हमारा जो ये एलईडी है, एलईडी के कनेक्शन को हम निकाल लेंगे। जैसा आप देख रहे हैं ये हमारा निगेटिव वाला पॉइंट है और इसका दूसरा पॉजिटिव वाला पॉइंट हम ले लेते हैं, और ये हमारा इधर से निगेटिव वाले बाहर आ रहा है। तो दोस्तों अभी हमें करना क्या है कि हम पहले इसको ना इस तरह से एडजस्ट कर लेते हैं ताकि आपको समझने में काफ़ी आसान रहे। इन दोनों को ना फिक्स कर लेते हैं इस तरह से। तो ये मैं जल्दी से कर लेता हूँ इसको। तो दोस्तों जैसा आप देखेंगे अभी हमने क्या है ब्लू वाली वायर को इसके साथ पे फोल्ड कर दिया है। तो हमने इस तरह से इसको भी एडजस्ट कर दिया। अब दोस्तों हम इसका कनेक्शन कर देते हैं। जैसा आप देख रहे हैं रेड वाला जो है हमारा पॉजिटिव का है और ये ब्लू वाला जो है हमारा है निगेटिव का है। तो जो हमने ब्रिज रेक्टिफायर बनाया है इसमें अगर आप देखेंगे, मैं आपको बता दूं, तो इसमें जो आप देखेंगे हमारी जो ये सिल्वर पट्टी है दोस्तों, जैसा आप देख रहे हैं इधर हम पॉजिटिव वाला वायर जोड़ देंगे और जो हमारी ब्लैक साइड है इधर हम निगेटिव वाला वायर जोड़ देंगे, और इधर हमारा दोनों साइडों में इधर इधर इस तरफ और इस तरफ जो है एसी का कनेक्शन हो जाएगा। तो दोस्तों अभी हम पहले जो है अपनी झालर का कनेक्शन कर लेते हैं।
तो पहले जो है मैं रेड वाले वायर को फिक्स कर दे रहा हूँ। अब दूसरी साइड में दोस्तों जो है मैं ये ब्लू वाले वायर को फिक्स कर दूँगा, जो हमारा निगेटिव का है झालर का। सॉरी, इस तरफ हमें करना है। दोस्तों जैसा आप देखेंगे हमने झालर का जो है ये कनेक्शन कर दिया है। जो हमारी सिल्वर साइड थी उधर हमने पॉजिटिव वाला वायर जोड़ दिया है और जो हमारी ब्लैक साइड थी अब हमने उधर निगेटिव वाला वायर जोड़ दिया। अब दोस्तों ये दोनों जो सिरे बचे हैं इसमें हमें एसी का कनेक्शन करना है। तो मैं एक वायर ले लेता हूँ और इसमें मैं एसी का कनेक्शन कर दे रहा हूँ। वायर अपने आप हिसाब से आप कोई सा भी वायर ले सकते हैं। कनेक्शन आपको करके अभी दिखा रहा हूँ। जैसे आप देखेंगे मैंने एक वायर ले लिया है ब्लू कलर का, इसका कनेक्शन मैं कर रहा हूँ। दोस्तों एक बार का मैंने कनेक्शन जोड़ दिया जो हमारा एसी के साथ पावर सप्लाई में कनेक्ट होगा। इसी तरह मैं दूसरे वायर का भी कनेक्शन कर दे रहा हूँ। तो दोस्तों जैसा देखेंगे आपने ब्रिज रेक्टिफायर में हमने एसी वायर का कनेक्शन कर दिया। जो ब्रिज रेक्टिफायर होता है हमारा, जो ये काम करता है ये एसी को डीसी में कन्वर्ट कर देता है। तो दोस्तों अभी हम इसको चेक कर लेते हैं, अभी आपको हम इसको चेक करके दिखाते हैं, बाद में जो हम इसको डब्बे के अंदर फिक्स कर देंगे। तो दोस्तों मैं इस एक्सटेंशन बोर्ड में जो है कनेक्शन लगा रहा हूँ। देखिए इसमें हमारी पावर सप्लाई आ रही है, जैसा आप देखेंगे। तो अभी मैं इसकी सप्लाई को बंद कर रहा हूँ और मैं इसके कनेक्शन को यहाँ पे कर दे रहा हूँ। देखिए मैंने झालर का कनेक्शन दोस्तों इसके अंदर लगा दिया है और मैं अभी स्विच ऑन कर रहा हूँ। तो देखिए दोस्तों हमारी कितनी अच्छी झालर एकदम अच्छे से जल रही है। तो जो हमने ये डब्बी ली थी अभी हम इसका यूज करने वाले हैं। तो दोस्तों अगर हम इसको ऐसे ओपन छोड़ देंगे तो करंट लगने के चांसेस हैं, तो इसलिए हमने ये डब्बी ली थी इसी पर्पज़ से। तो हमें करना क्या है कि इसको डब्बी के अंदर से वायर को निकालना है। तो जो एसी वाले वायर हैं पहले मैं इनको बाहर निकाल देता हूँ। यहाँ पे मैं एक इसको फिक्स कर लूँगा इस तरह से, ताकि वायर हमारे बाहर खींचे ना। और एसी के वायर को मैं एक साइड से इधर बाहर निकाल दूँगा। सेम दोस्तों यही काम हमें जो है अपनी झालर के वायर के साथ करना है। तो इसको थोड़ा सा कम कर देते हैं, थोड़ा ज़्यादा हो रहा है।
तो दोस्तों इनको भी हमें इधर से निकालना होगा, तो इसको पहले मुझे डिसोल्डिंग करना होगा, तो मैं इसको डिसोल्डिंग कर लेता हूँ। और इनको इस साइड से हम अंदर की तरफ निकाल लेंगे और इसको भी हम एक तरह से फिक्स कर लेते हैं। तो दोस्तों सेम उसी तरह हम इसका सोल्डिंग कर देंगे। दोस्तों हमारा कनेक्शन परफेक्ट हो गया है, जैसे पहले था वैसे हमने कर दिया। इसको इस तरह से हम अंदर कर देंगे जैसा आप देख रहे हैं, और इसको हम कवर को क्लोज कर देंगे। तो दोस्तों इस तरह हमारा झालर का कनेक्शन एकदम परफेक्ट रेडी हो गया है और इसमें कोई शॉक लगने के चांसेस भी नहीं रहेंगे क्योंकि हमने इसको डब्बी के अंदर क्लोज कर दिया है, अच्छे से कवर कर दिया है। तो दोस्तों आज का वीडियो जो हम यहीं पे फिनिश करेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे लाइक करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना। हम आपको और भी वीडियो जल्दी शेयर करेंगे। Thank you for watching.